अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो नावल मैं शुरू करने जा रही हूँ उसका नाम है बख्त और ये पेश किया जा रहा है हीर रियल चैलेंजर्स दुआ नईम और लाइफ इज़ ब्यूटीफुल इनकी फरमाइश पर। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश किया करें। चलिए चलते हैं अब नावल की तरफ। नावल बख्त, राइटर मेहरुन्निसा शामिर। तारकोल की खाली सड़क उस वक्त खून से तर थी। एक सत्ताईस से अट्ठाईस बरस का नौजवान उस वक्त सड़क पे पड़ा कराह रहा था। उसके आसपास खून था, सुर्ख सियाल उसके जिस्म से निकलता हुआ सड़क को भिगो रहा था। दर्द हद से सवा था। उस नौजवान के पेट और बाजू पे गोली लगी थी। ये उसके दुश्मनों का काम था, ये बात वो जानता था। उसे दर्द हो रहा था, बहुत दर्द हो रहा था, लेकिन वो बर्दाश्त कर रहा था। न जाने कि उसके कराहने में एक मसनूई पन सा महसूस होता, जैसे वो ये सब जानबूझ के कर रहा था। उसका फ़ोन उसकी पैंट की जेब में था। वो चाहता तो पुलिस या फिर अपने किसी घर वाले या दोस्त को कॉल करके बुला सकता था। अस्पताल भी करीबी था। वो अगर चाहता तो बहुत मुश्किल से ही सी, लेकिन किसी तरह वहाँ जा सकता था। लेकिन शायद वो उस दर्द से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। वक्फे वक्फे से कराहने के बाद वो चुप हो जाता, बिल्कुल साकित। शायद वो इस खेल से महसूस हो रहा था। तकरीबन पाँच मिनट बाद उसे दूर से एक गाड़ी की हेडलाइट्स अपनी आंखों में चुभती हुई महसूस हुई। उसने नागवारी से उस गाड़ी को करीब आते देखा। चंद लम्हों बाद ही वो गाड़ी उसे अपने बिल्कुल करीब आती नजर आई। गाड़ी के शीशे शायद खुले थे, क्योंकि वहाँ से किसी की चीख चीख के बोलने की मध्यम सी आवाज़ उसे यहाँ तक सुनाई दे रही थी। उसे चिल्लाने वाली शायद एक लड़की थी जो कि बगैर सड़क पे ध्यान दिए अपने मोबाइल पे किसी से कॉल पे बात करते हुए बुरी तरह चीख रही थी। उसने पीले और हरे रंग के इम्तजाज का जोड़ा पहन रखा था। वो लड़की अब भी चीख रही थी। जब मैंने आपसे कहा भी था कि वो ड्रेस नताशा पहन चुकी है और अब मैं किसी सूरत उस ड्रेस को हाथ नहीं लगाऊंगी, तो आपने किससे पूछ के ख़रीदा वो ड्रेस? मुकाबिल शायद अपने हक में कुछ बोल रहा था कि गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी में उसकी नज़र सामने सड़क पे पड़े वजूद पे पड़ी। उसने फुल स्पीड से ब्रेक लगाई। गाड़ी के टायर पूरी तरह से चिरचिराए। उसे लगा था कोई चरसी या फ़कीर वहाँ सोया होगा। गुस्से से लाल वो कार से बाहर निकली, लेकिन सामने वाले की हालत देखकर बेख्तियार अपने दोनों हाथ होंठों पे रख लिए और अपनी चीख का गला घोंट दिया। सड़क पे पड़े नौजवान ने बामुश्किल आंखें खोल के अपने सामने खड़े वजूद को देखना चाहा, लेकिन बसारत धुंधली हो रही थी। वो लड़की अब भी फटी फटी आंखों से उसको देख रही थी। फ़ोन उसके कांपते हाथों से छूट चुका था। वहाँ से अब भी किसी के हेलो हेलो की आवाज़ आ रही थी। हाले, क्या तुम सुन रही हो? फ़ोन से आती आवाज़ ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब खींची। उसने मरे मरे हाथों से फ़ोन उठाया और कॉल डिस्कनेक्ट कर दी।
उसने रोशनी में सामने पड़ा वजूद तो देखा था, लेकिन उसके जिस्म से निकले खून से तर रोड को नहीं, वरना वो गाड़ी से बाहर आने की हिम्मत न करती। अब वो तेज़ तेज़ कदम उठाती अपनी गाड़ी की जानिब चल रही थी कि उस ज़ख्मी की आवाज़ ने उसके कदम जंजीर किए थे। मेरी मदद कर। ज़ख्मी की घुटी घुटी आवाज़ उसको सुनाई थी, लेकिन वो मुड़ी। चंद लम्हे चंद साँसें वो वहीं जमी खड़ी रही। उसने एक कदम आगे बढ़ाया ही था कि एक बार फिर उसकी आवाज़ लड़की की समाज से टकराई। रुक जाओ प्लीज़। वो बदवक्त बोल पा रहा था। वो लड़की मुड़ी थी। अगर हाले सुल्तान को पता होता कि पीछे मुड़ के देखने से उसकी ज़िंदगी इतनी तब्दील हो जाएगी तो वो एक मिनट यहाँ न रुकती। वो कदम कदम चलती उसके करीब आ चुकी थी और अब घुटनों के बल उसके करीब बैठ चुकी थी और अपना चेहरा उसके करीब करके उससे उसकी हालत पूछ रही थी। उस ज़ख्मी हालत में भी उसकी आंखों में तहैर उतर आया था कि रात के उस पैर ये लड़की एक ज़ख्मी को देख के यहाँ से भाग क्यों नहीं गई, उसकी आवाज़ देने पर रुक क्यों गई। उस लड़की के आने से पहले यहाँ से एक गाड़ी और एक बाइक गुजरी थी, लेकिन एक ज़ख्मी को देखकर वो भाग खड़े हुए कि कहीं उनके गले ही ना पड़ जाए। और ये लड़की अपने कंधे के झुंझोड़े जाने पर उसे एहसास हुआ कि वो उससे कुछ पूछ रही थी। तुम कौन हो? क्या हुआ है तुम्हें? क्या मैं तुम्हारे घर वालों को कॉल करूं? नंबर बताओ मुझे अपना। तुम सुन रहे हो मुझे? वो उसको बोलने का मौका दिए बगैर अपनी कही जा रही थी। या अल्लाह, मैं क्या करूं इसका? वो बुड़बुड़ाई थी। सुनो, तुम कुछ बोलोगे तभी तो मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी, बोलो भी। अब वो झुंझलाई थी उसकी खामोशी से। मेरा कोई नहीं है। तभी इस ज़ख्मी वजूद की सर्द सी सरगोशी आवाज़ उसके कानों से टकराई। उसे बेख्तियार खौफ महसूस हुआ। मैं इससे हमदर्दी करके गलत तो नहीं करी? उसे अपने ख्यालों से उस ज़ख्मी की आवाज़ ने निकाला। क्या आप मुझे अस्पताल ले जाएंगी? मैं अब जीना चाहता हूँ। ये अल्फाज कहते हुए वो खुद हैरान था। थोड़ी देर पहले तक वो यहाँ सिसक सिसक के मरने को तैयार था और अब वो ज़िंदा रहना चाहता था, लेकिन क्यों? उस लड़की को देखते ही उसने ज़िंदा रहने का फ़ैसला क्यों कर लिया? एक गाड़ी वाले और बाइक वाले को उसने क्यों चुपचाप गुजर जाने दिया? अगर उसे जीना ही था, वो इतना कमज़ोर तो नहीं था कि किसी से मदद के लिए यूँ मिन्नत करता, वो भी एक लड़की से। देखो, मेरे साथ कोई चालाकी की तो जान से मार दूंगी तुम्हें, समझे? हेल्प कर रही हूँ, मोहसिन हूँ तुम्हारी। धोखा दिया तो देख लेना, वैसे करनी तो नहीं चाहिए तुम्हारी मदद, लेकिन क्या करूँ, इतना बड़ा दिल है मेरा। इसकी बात पे वो ख्यालों से बाहर आया। अब वो उसको उठने का कह रही थी। दर्द को बर्दाश्त करते वो बामुश्किल उठने की कोशिश करने लगा। उस लड़की ने उसको नौजवान को उठने में मदद दी। वो खड़ा हो चुका था, लेकिन इतनी सी कोशिश में मुकाबिल पूरी तरह हाँफ चुकी थी। अल्लाह, क्या खाते हो तुम? वो हाँफते हुए बोली थी। अब वो उसका बाजू अपने कंधे पे डाल के उसको गाड़ी तक लेके जा रही थी। इस सारे वक्त में वो ज़ख्मी चुपचाप नौजवान को पैसेंजर सीट पे बिठा के उसने गाड़ी स्टार्ट की थी। नाम क्या है तुम्हारा? लड़की ने सवाल किया। नौजवान हनूज़ खामोशी था। मेरा नाम हाले सुल्तान है, अब तुम बताओ तुम्हारा नाम क्या है? साथ ही बुड़बुड़ाई थी। नखरा तो देखो।
उमर उमर हयात, वो नकाहत से बोला। अब के हाले को शर्मिंदगी हुई थी, वो ज़ख्मी था और वो उसे कैसे सवाल पूछ रही थी। तुम्हें दर्द तो नहीं हो रहा? हाले ने फिक्रमंदी से पूछा। नहीं, यक लफ्जी जवाब आया था, हम जल्दी पहुंच जाएंगे, हाले ने उसको तसल्ली दी। लेकिन काफ़ी देर बाद भी उसकी तरफ से कोई जवाब न पाकर हाले भी खामोश हो चुकी थी। बाकी रास्ता खामोशी से कटा था। अस्पताल के दरवाजे पे पहुंचते ही वो बगैर कुछ कहे कार से उतर गई। पाँच मिनट बाद वो उमर हयात को दो वार्ड बॉयज़ के साथ आती दिखाई दी। दर्द अब बर्दाश्त से बाहर था। उसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद होने लगी थी। आखिरी अल्फाज जो उसने सुना था वो ये थे, मेरा शोहर है ये डॉक्टर साहब, ऐसे कैसे नहीं करेंगे आप इलाज? देखें बीबी, ये पुलिस केस है, हम पहले पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे, उसके बाद ही हम कुछ कर सकते हैं। और अगर तब तक मेरा शोहर मर गया तो क्या करेंगे आप? ये आपका मसला है, हमारा नहीं। अपनी सुर्ख होती आंखों से वो चंद लम्हे डॉक्टर को देखती रही। जब से वो आई थी तब से यही बहस चल रही थी। उस वक्त रात के तीन बज चुके थे। अब तक न जाने घर में बच्चों उसके लिए कितने झूठ बोल चुकी होंगी। अब उसकी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो चुकी थी और सामने खड़ा डॉक्टर अब अपने फ़ोन के बटन दबा रहा था। शायद वो पुलिस को कॉल कर रहा था। अगर पुलिस आ जाती तो क्या होता? बाबा को पता चल जाता कि वो मिथत यानी हाले की दोस्त के घर पे नहीं है, बल्कि सड़कों की खाक छान रही थी। ये भी कबूल था, लेकिन वो उस वक्त रात के तीन बजे एक अनजान ज़ख्मी आदमी को अपनी गाड़ी में बिठा के अस्पताल लेके आई है तो उसकी मौत पक्की थी। उसका जहन अब जमा तफरीक कर रहा था। इससे पहले कि डॉक्टर पुलिस को कॉल करता, उसने डॉक्टर का फ़ोन उनके हाथ से उचक लिया। एक मिनट डॉक्टर साहब, मैं कॉल कर लेती हूँ। जैसे आपकी मर्ज़ी। ये कह के डॉक्टर आगे बढ़ गए, जबकि हाले अब इस सोच में थी कि क्या किया जाए। डॉक्टर से बहस में वैसे भी दस मिनट बर्बाद हो चुके थे। इस वक्त ऐसा कौन था जो उसकी मदद करता? बच्चों हम्म वो तो खुद इतनी डरपोक है। मिद्दत यार, उसका तो आज माइयों है। फराज, वो नहीं, उसको तो आते हुए भी दो घंटे लग जाएंगे। कौन यहाँ जल्दी आ सकता था? और फिर अचानक उसके जहन में कुछ क्लिक हुआ। एक शख्स अब भी था जो उसकी मदद कर सकता था, जो हाले के कहने पे आग में भी कूद सकता था। उसका ख्याल आते ही हाले की आंखें चमक उठी और अब उसकी उंगलियां हारून शाहिद का नंबर डायल कर रही थी। तकरीबन दस मिनट बाद हारून अस्पताल के कॉरिडोर में आता दिखाई दिया था। उसकी आंखें सुर्ख थीं और बाल बिखरे हुए। वो यकीनन नींद से जागा था। हाले को अपने सामने देख के वो दौड़ता हुआ उस तक आया। हाले, तुम ठीक हो ना? तुम्हें कहाँ लगी है? तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? डॉक्टर कहाँ है? तुम कैसे कार चल उफ, बस भी करो यार, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये आदमी उमर की तरफ इशारा करके कहा, इसका एक्सीडेंट हो गया मेरी कार से, डॉक्टर से बात करो, इसका इलाज शुरू करा दो प्लीज़। लेकिन ये सब ये सब मैं बाद में समझा दूंगी। अच्छा, मैं अभी आया। ये कह के वो डॉक्टर के कैबिन की तरफ बढ़ गया और फिर हाले सुल्तान ने पाँच मिनट बाद दो मील दो मेल नर्सिस को उमर हयात को आईसीयू में ले जाते हुए देखा और आसूदगी से आंखें मूंद ली। लेकिन अभी कहाँ?
अब बताओ मुझे ये क्या चक्कर है? अपने अकब से आती हारून की आवाज़ पे वो जी भर के बदमज़ा हुई। उस वक्त वो बहुत थक चुकी हूँ यार, बाद में बता दूंगी, वो कोफ्त से बोली। हाले, मुझे पागल बनाना बंद करो, इस लड़के को गोली लगी है, ये पुलिस केस है। अब क्यों उसकी आवाज़ में गुस्सा था। अच्छा ये बताओ, तुमने उस खड़ूस डॉक्टर को क्या बताया जब वो इलाज करने को तैयार हो गया? हाले का अंदाज़ टालने वाला था। मैं एमएनए का बेटा हूँ, क्या कुछ और कहने की ज़रूरत थी? यार कितने मज़े हैं ना तुम्हारे। वो अब भी असली मौजू से बचना चाहती थी। हाले, don't pretend to be innocent, मुझे पूरी बात बताओ। और अब उसने हार मान ली। अच्छा सुनो, मैं गुजर रही थी एक रोड से और और फिर हाले ने उसको पूरी रुदाद सुना दी और हारून के तो काटो तो बदन में लहू नहीं। काफ़ी देर बाद वो बोला तो उसकी आवाज़ में हैरत थी, गुस्सा था, बेबसी थी। How could you do this, how dare you Hale, I can not believe it, I just can't. वो तुम्हारे साथ क्या कुछ नहीं कर सकता था हाले, तुम सोच भी नहीं सकती। उसको गोली लगी है, वो गुंडा हो सकता है, दहशतगर्द हो सकता है, रेपिस्ट हो सकता है। वो दो मिनट के अंदर तुम्हें मार के तुम्हारी लाश को ठिकाने लगा देता और तुम्हें ज़रा खौफ नहीं आया, तुम्हें मेरा ख्याल नहीं आया हाले तुम। उफ, बस भी करो, उसकी बात काट कर बोली थी। मैं जिंदा सलामत खड़ी हूँ ना तुम्हारे आगे, कुछ नहीं हुआ मुझे। वो उसकी बात काट कर बोली। पको मत, वो चिल्लाया था। उठो अभी के अभी, तुम घर जाओगी अभी और इसी वक्त। वो उसको बाजू से पकड़ते हुए बोला। हारून मेरी बात सुनो, मुझे वहाँ रुकना था, वो आदमी बस पाँच मिनट और। हारून प्लीज़ बात सुनो, मैं उसको देखना चाहती हूँ, उसको ज़रूरत होगी, उसके बिल्स पे कर। बस हाले बस, इस वक्त मेरे ज़ब्त का मज़ीद इम्तिहान ना लो। तुम घर जाओगी, वो लड़का मरता है तो मरे, जहन्नुम में जाता है तो जाए, लेकिन तुम हाले, तुम घर जाओगी और अब मैं तुम्हारी ज़ुबान से एक लफ्ज़ ना सुनूं। उनकी बात अभी आधे में थी जब उन्होंने डॉक्टर को आईसीयू से बाहर आते देखा। वो दोनों अचंभे से उनको अपने करीब आते देखते रहे। देखिए पेशेंट का खून काफ़ी बह गया, आप लोग फौरी तौर पे ब्लड का इंतज़ाम करें। ब्लड ग्रुप क्या है उसका? हारून ने बेतासुर लहजे में पूछा। ओ नेगेटिव, आपको जल्दी करना होगा, ये अर्जेंट है, उनको ब्लड की सख्त ज़रूरत है। अब के हारून भी परेशान हो गया था। कुछ भी हो वो एक इंसान था, इतना बेहिस नहीं था कि किसी को मरता देखे। आप अरेंज कर दें, हम पे कर देंगे, हारून ने हल निकाला। ये रेयर ब्लड है, इस वक्त हम नहीं अरेंज कर सकते, आपको खुद कुछ करना होगा। आप दोनों में से कोई भी दे सकता है जिसका ब्लड ग्रुप मैच हो जाए। आप किसी ब्लड बैंक से चेक कर लें। हारून ने हिम्मत नहीं हारी थी। ये सब आपका काम है। इस वक्त अस्पताल के ब्लड बैंक में सिर्फ एक ही बोतल है उस ग्रुप की, वो हम आपको तब दे सकते हैं जब आप बदले में एक बोतल अरेंज करवा दें। और आपके पेशेंट की हालत काफ़ी नाजुक है, आपके पास पंद्रह मिनट है, हमें बता दें जल्दी।
इस पूरे वक्त में हाले बिल्कुल पुरसकून सी खड़ी थी। डॉक्टर हमें बस दो मिनट दे दें, हाले मुतमईन सी बोली। डॉक्टर वापस मुड़ गए। हारून गौर से हाले को देख रहा था और अगले लम्हे वो नफ़ी में सर हिलाने लगा। नहीं हाले, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, अपने जहन से ये सोच निकाल दो। हारून, मेरा और उसका ब्लड ग्रुप सेम है। वो अब पुरजोश सी थी। बिल्कुल भी नहीं, मैं खुद जाके उसका गला दबा दूंगा अगर तुमने ऐसा कुछ सोचा भी। तुम नहीं दोगी खून, समझी तुम? मैं ये सब नहीं होने दूंगा। यार ये एक एडवेंचर होगा, समझो तो सही। मैंने आज तक ब्लड डोनेट नहीं किया, मुझे फील करने दो, मैं देखना चाहती हूँ कैसा महसूस होता है किसी को अपना खून देकर। हरगिज़ नहीं, ये नहीं होगा। मैं पता करता हूँ किसी ब्लड बैंक से, मैं अरेंज कर लूँगा। वो अब चिढ़कर बोला। हाले ने चंद लम्हे उसकी आंखों में देखा था। हारून बेबसी से उसको देखता रहा और फिर हारे हुए अंदाज में गर्दन झुका दी। वो अपनी बात मनवाना जानती थी। I hate you for this, वो दबा दबा चिल्लाया। हाले ने गोया सुना ही नहीं। हाले ने डॉक्टर से बात कर ली थी कुछ ज़रूरी टेस्ट के बाद। अब वो एक बेड पर लेटी थी। एक तीस पैंतीस साला नर्स उसकी कलाई पे कैनोला फिक्स कर रही थी। वो जितनी मुतमईन थी हारून उतना ही बेचैन। आराम से लगाओ, तुमने तो बाजू सुर कर दिया उसका, वो नर्स को झिड़क रहा था। सर आप लगा लें अगर अपनी बहन की इतनी फ़िक्र हो रही है। वो नर्स शदीद कोपज़दा नज़र आती थी। हाले ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। तुम मुझे सिखाओगी, बहन नहीं है ये मेरी, समझी तुम? काम करो अपना, यहाँ लोगों के रिश्ते ना बनाने लग जाओ। शोहर तो इनके अंदर आए भाई ही होंगे ना आप, मुझे सिखा रहे हैं जैसे दस साल से यहाँ झक मारती रही हूँ। वो अब भी जली कटी लगती थी। मैं तुम्हारी शिकायत कर दूंगा अस्पताल के इंतज़ामिया से। दो मिनट के अंदर से यहाँ से गायब हो जाओ वरना इस जॉब से हाथ धो लोगी तुम। वो बुड़बुड़ाती हुई वहाँ से निकल गई। जैसे जैसे खून की बोतल भरती जा रही थी हारून का दिल बैठा जा रहा था। यार ये बहुत ज़्यादा भर गई, अब क्या सारा खून निकालेंगे? नर्स चलो अब इसको हटाओ भी, तुम लोग तो कसाई बन गए हो। हारून प्लीज़ तुम चुप चुप करके नहीं बैठ सकते? हाले को कोफ्त हुई, लेकिन जवाब नदारत। ये भी एक अंदाज था कि वो नाराज़ है। उससे करीब एक घंटे बाद हारून तने हुए तासुरात के साथ हाले के साथ चलता हुआ अपनी कार तक आया था। हाले को कार में बिठाने के बाद वो ड्राइविंग सीट पे आके बैठा और हाले भी खामोशी से बैठ चुकी थी। उसका दिल चाह रहा था हाथ बढ़ाकर म्यूज़िक ही ऑन कर दे, लेकिन ख़ुद पर जबर किए बैठी रही। म्यूज़िक के बगैर उसका एक मिनट भी नहीं गुजरता था। कुजा के इतना लंबा सफ़र। काफ़ी देर खामोशी छाई रही। उसके बाद हारून ने बोलना शुरू किया। मैंने शाम तुम्हें कॉल की थी, तुमने कहा तुम मिद्दत के घर रुकोगी। रात और रात के तीन बजे तुम मुझे कहती हो कि तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया, मैं मरने वाला हो गया था ये सुन के। हाले यहाँ आके मुझे क्या देखने को मिल रहा है कि हाले बीबी एक अनजान आदमी को अपना शोहर कह के उसका इलाज करा रही है और फिर उसको ब्लड भी डोनेट करना है।
बेबी ने। तुम्हें कुछ अंदाज़ा है अगर वो लड़का कुछ कर देता या फिर पुलिस आ जाती? चलो वो भी छोड़ो, अस्पताल में कोई अकेली लड़की समझ के कुछ कर देता। हाले हर कोई भरोसे के काबिल नहीं होता। तुम्हें पता है पूरा रास्ता तुम्हारी सलामती की दुआ करता आया हूँ मैं, और तुम। अच्छा बस करो और मेरी सुनो। हाले जैसे बोर हो चुकी थी उस तकरीर से। मैंने जब उसको सड़क पे देखा पहले मैं वाकई डर गई थी। तुम सबका ख्याल भी आया था, ये भी सोचा था कि वो मेरे साथ बुरा कर सकता है, लेकिन सिर्फ दो मिनट के लिए मैंने खुद को उसकी जगह पे रखा और बस मैंने उसकी मदद करने का फैसला कर लिया और ब्लड डोनेट करना सवाब है। और अब अगर तुमने एक लफ्ज़ भी कहा तो मैं कार से उतर जाऊंगी और आइंदा कभी तुम्हें मदद के लिए नहीं। अच्छा अच्छा बस। अब वो उसकी बात काटते हुए बोला था, ज़्यादा झांसी की रानी बनने की ज़रूरत नहीं, बड़ी आई। तुम्हें पता है I am still shocked यार, तुम उसका खून देख के भी नहीं डरी। अब तुम चुप करोगे या मैं यहाँ से कूद जाऊँ? अच्छा रिलैक्स, ये बताओ अब उसका करना क्या है? क्या मतलब क्या करना है? उसका इलाज होगा और वो चला जाएगा जहाँ से आया था। तुमने उसके बिल्स तो क्लियर कर दिए ना, अब इतना भी कंगला नहीं हूँ। उसकी बात पे वो हल्का सा हंसी थी। उसे हंसते देखकर हारून भी मुस्कुरा दिया। कहाँ छोड़ूं, अपने घर या मिद्दत के? मिद्दत के घर छोड़ दो। इस वक्त जाओगी बुरा नहीं लगेगा? आज सारी रात जागने का इरादा था, वहाँ तो कोई मसला नहीं होगा। अभी तक सब शुगल लगा रहे होंगे, मैंने मैसेज करके पूछ लिया है। तुम वीक तो नहीं फील करी? नहीं मैं ठीक हूँ, एनर्जी ड्रिंक काम दिखा रही है। वैसे तुमने उसको अपना शोहर क्यों कहा? अभी तक दिल जल रहा है मेरा। वो अपने चेहरे के जाविये बिगाड़ के बोला। वो हैंडसम ही इतना था। हाले मुस्कुराहट दबा के बोली। बदले में हारून ने उसको घूरी से नवाजा था। बको मत यार, मैं क्या बोलती, मुझे पता था वो उसको ऐसे एडमिट ना करते कभी। बेचारा बहुत ज़ख्मी था, रहम आ गया मुझे। इतने में वो मिदत के घर पहुंच चुके थे। कल आना मेहंदी पे, ओके? तुमने आज बहुत गलत किया है, मैं इस बारे में तुमसे बात करूंगा कल। माफ़ नहीं किया मैंने। अंदर जाओ, अब सुबह लेने आऊँगा, बाय। अच्छा सुबह वक्त पे आ जाना, अस्पताल चलेंगे, मैं उसको देखना चाहती हूँ। मैं टांगे तोड़ दूंगा, वो गराया था। अच्छा अच्छा देख लूँगी तुम्हें, सुबह दस बजे आ जाना। और फिर बगैर उसकी कोई बात सुने हाले गेट के अंदर चली गई थी। वो भी ठंडी सांस भरता गाड़ी में जा बैठा। अब ये तो तय था कि सुबह दस बजे हारून शाहिद आएगा और हाले को अस्पताल ले जाएगा। फजर की अजान बुलंद हो चुकी थी। अजान की आवाज़ सुनकर वो कलमा पढ़ती उठ बैठी थी। पैरों में स्लीपर अड़स कर वो वज़ू करने वॉशरूम में बंद हो चुकी थी। थोड़ी देर बाद जब वो बाहर निकली तो उसके चेहरे से पानी के शिफाफ कतरे टपक रहे थे। उसने जाय नमाज बिछाई और सुन्नत की नीयत बांध ली। थोड़ी देर बाद जब उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसके चेहरे पे एक अलग सी मुस्कुराहट थी। या अल्लाह, वो शख्स जो मेरे दिल का चैन है उसे जल्द मेरे सामने ले आ। मेरे मालिक, उस शख्स के अलावा ये दुनिया बेरंग है। आपको पता है जी चाहता है वो सामने बैठे और मैं उसको देखती जाऊँ। या अल्लाह, वो क्यों है इतना प्यारा? उसके अल्फाज बेरब थे, लेकिन अगर कोई उसकी मुस्कुराहट देख लेता तो समझ जाता कि ये शख्स महरमा के लिए सारी दुनिया है। वो जाय नमाज तय करके उठी, बेड की साइड टेबल से मोबाइल उठाया और हाले को कॉल मिलाने लगी।
तीसरी बेल पे कॉल रिसीव हो चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम हाले, कैसी हो? उसने मोहब्बत से पूछा। महर प्लीज़ इस वक्त सोने दें, क्या सुबह सुबह आपको कोई काम नहीं? वो जो एक घंटा पहले सोई थी महर की काल से बुरी तरह बेजार हुई, जबकि महर के चेहरे पे हनूज नरम सी मुस्कुराहट थी। नमाज पढ़ लो मेरी बहन। अच्छा ना पढ़ लूँगी, अभी मैं कॉल काट रही हूँ। और उसने कॉल काट भी दी। महर ने मुस्कुरा के सर को नफ़ी में लाया और ज़ेरे लब कहा, ये नहीं सुधरेगी। और फिर नाश्ता बनाने चल दी। दूसरी तरफ हाले की नींद ख़राब हो चुकी थी। वो तब तक अजान को नज़रअंदाज करती थी जब तक अम्मा या महर में से कोई नमाज़ पढ़ने का कहना दे। जैसे ही किसी ने कह दिया, लो जी हाले का सुकून गारत हो गया। अब जब तक वो पढ़ ना लेती उसको सुकून ना आता, इसलिए मुंदी मुंदी आंखों से उठी और बाथरूम की तरफ चल दी। बाहर से आता म्यूज़िक का शोर भी ज़रा देर को थमा था। वज़ू करके उसने नमाज़ पढ़ी। उसकी नमाज़ बहुत लंबी होती थी, वो नहीं पढ़ती थी तो नहीं पढ़ती थी, लेकिन जब पढ़ने खड़ी होती तो बड़े खुशू खुज़ी के साथ पढ़ती। दुआ मांग के जब वो उठी तो उसे बेख्तियार रात वाला वाक़या याद आया। झरझरी ली उसने सर को झटका और फ्रेश होने चल दी, क्योंकि नींद तो अब आनी नहीं थी। मामा नाश्ता तैयार है, महरमा ने किचन में आती हसीना बेगम को इतला दी थी। हाले का फ़ोन आया था क्या? उन्होंने पूछा। जी मामा, उससे बात हो गई है। अच्छा कब तक आ रही है वो? शाम तक आ जाएगी। क्यों शाम तक क्यों, अभी क्यों नहीं आ रही? रात तो रुक ली ना वहाँ, अब और क्या चाहिए? मामा चले नाश्ता करते हैं फिर बात करेंगे, वो उनको बहलाते हुए बोली थी और फिर वाकई उनका ध्यान इस बात से हटा गई। यूसुफ सुल्तान अपने इलाके के ज़मींदार थे। उनकी शादी उनकी कज़न रिफ़त आरा से हुई थी, जिससे उनकी तीन औलादें थीं। सबसे बड़े मेराज सुल्तान, दूसरे शम्स सुल्तान और सबसे छोटी बेटी नगीन सुल्तान थी, जिसकी पैदाइश के वक्त उनकी बीवी की वफ़ात होगी। उनकी वफ़ात के बाद उन्होंने दूसरी शादी नहीं की, जबकि उनके बच्चे भी काफ़ी छोटे थे। उनकी सारी औलादों में दो दो साल की उम्र का फ़र्क था। यूसुफ सुल्तान ने उनकी परवरिश बहुत मुश्किल मगर बहुत अच्छे तरीके से की थी। उनकी पढ़ाई और तरबियत से लेकर उनकी शादियों तक उन्होंने कभी भी अपनी मर्ज़ी मुसल्लत नहीं की थी, सवाए नगीन की शादी के मामले में। मेराज सुल्तान ने अपनी पसंद की शादी की, हसीना वजदान से पसंद की थी। शम्स सुल्तान की पसंद फरवा बेगम थी, जो कि नगीन की बेस्ट फ्रेंड थी। लेकिन शादी से पहले तक जैसी उनकी शादी शम्स से हुई, नगीन ने उनको भाभी तो क्या दोस्त मानने से भी इनकार कर दिया था। यूसुफ सुल्तान ने अपने दोनों बेटों की शादी साथ ही की थी। हसीना बहुत अच्छी बीवी और बहू साबित हुई थी। वो बहुत साबिर और शाकिर थी। अल्लाह ने उनको शादी के दस साल बाद औलाद जैसी नेमत से नवाजा तो जहाँ सुल्तान मंजिल में खुशी की एक लहर दौड़ गई। नहीं, फरवा बेगम तैश में आ चुकी थी। हालांकि अल्लाह ने उनको शादी के पहले ही साल सफ़ीर सुल्तान से नवाजा था। हसीना जितनी नरम मिजाज थी, फरवा उतनी उखड़ बदतमीज़ और काइयाँ थी।
मेराज सुल्तान की बड़ी बेटी हाले सुल्तान, जिसकी उम्र 21 साल थी, इंग्लिश में मास्टर्स कर रही थी और बेटा हसन सुल्तान, जिसकी उम्र 16 साल थी, जो कि मैट्रिक कर रहा था। शम्स का बेटा सफ़ीर सुल्तान, जिसकी उम्र 30 साल थी, बीबीए करके दादा के कारोबार को आगे बढ़ा रहा था। यूसुफ सुल्तान की जान बसती थी अपने पोते सफ़ीर और पोती हाले सुल्तान में। वो कहते थे कि सफ़ीर उनकी आंखों की ठंडक है तो हाले उनके दिल का चैन। वो जब जब सफ़ीर और हाले को देखते उनका सेरों खून बढ़ जाता। हसन जब भी ये मोहब्बत के मुजाहरे देखता, मुंह बना के कहता, हाँ एक मैं ही सुतेला हूँ इस घर में, और यूसुफ साहब मुस्कुरा देते। यूसुफ साहब की सबसे छोटी और महबूब औलाद नगीन सुल्तान ने मोहब्बत की शादी की थी। यूसुफ सुल्तान ने बहुत मुखालफत की, गुस्सा मिन्नत समाजत किया जो उन्होंने नहीं करके दिखाया था, लेकिन वो डटी रही और आखिरकार यूसुफ सुल्तान उनकी ज़िद के आगे हार गए और उनकी शादी वहाज खान से हो गई। नगीन सुल्तान ने वहाज के साथ सिर्फ चंद महीने ही सुकून के गुजारे थे और फिर लड़ाई झगड़ा, यहाँ तक कि वो नाजों पली लड़की को जानवरों की तरह मारने से भी गुरेज नहीं करते थे। और फिर आखिरकार डेढ़ साल बाद नगीन सुल्तान तलाक का कागज़ लिए अपनी बेटी मोहरमा वहाज के साथ एक बार फिर सुल्तान मंजिल आ गई थी। दरअसल वहाज शराब और जुआ के आदी थे। नगीन सुल्तान की सूरत उनको एक ब्लैंक चेक मिल गया था। शादी के कुछ माह तक नगीन उनको रुपए देती रही थी, लेकिन जो ही उनकी जमा पूंजी ख़त्म हुई, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए थे। जिस मोहब्बत के लिए वो अपने भाई बाप और घर छोड़ के आई थी, वो तो शायद कहीं दूर जाकर सो गई थी। कभी कभी वो सोचती थी, क्या मोहब्बत इतनी जल्दी ख़त्म हो जाया करती है? क्या वहाज के लिए वो बस पैसे देने वाली मशीन थी? क्या उन्होंने बाबा को नाराज़ करके गलत किया? क्या यह सब एक सज़ा है? और अगर सज़ा है तो कब ख़त्म होगी? क्या पसंद की शादी इतना बड़ा जुर्म है? अब उनके पास सोचने को अनगिनत मसाइल थे। सारा दिन वो या तो पछताती रहती या फिर सोचती रहती, और अगर इस दौरान एक बार भी वहाज घर आ जाते तो उनके मामूल में मार खाना भी शामिल हो जाता। अब कोई अगर उनसे पूछता पछतावा किसको कहते हैं, तो वो एक लम्हे की ताखीर के बगैर कहती, वहाज से शादी करना। एक दिन जब पैसे ना देने पे वहाज ने उनको हंटर से मारा था, तब उनकी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो चुकी थी। उन्होंने अपने चंद कपड़े बैग में ठूंसे और घर छोड़ने के इरादे से बाहर निकली थी। तभी अचानक उन्हें एक ज़ोरदार चक्कर आया और इससे पहले कि वो गिरती, किसी के मजबूत बाजुओं ने उनको संभाल लिया था। जब उनको होश आया तो ख़ुद को अस्पताल के बेड पे पाया। पास ही यूसुफ सुल्तान बैठे फ़िक्रमंदी से अपनी औलाद को देख रहे थे। इस औलाद से उन्होंने सबसे ज़्यादा मोहब्बत की थी। उसको देख देख के वो जीते थे। ख़ानदान में कोई ऐसा घर नहीं था जहाँ से नगीन सुल्तान का रिश्ता ना आया हो। उनकी खूबसूरती के ख़ानदान में चर्चे थे, लेकिन उन्होंने क्या किया अपने साथ, अपने बाबा के साथ? वो उनके चेहरे के ज़ख्मों को अपनी उंगलियों के पोरों से छू रहे थे। उनका होंठ सूजा हुआ था और माथे पे नील थे। जहाँ जहाँ से बाजू नज़र आ रहे थे वहाँ का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं था। दोनों बाप बेटी खामोशी से एक दूसरे को देख रहे थे। आखिरकार यूसुफ सुल्तान की नम आवाज़ ने उस खामोशी को तोड़ा।
कब से बर्दाश्त कर रही हो ये सब? उन्होंने ज़ब्त से पूछा। चार माह से, नगीन ने सपाट लहजे में जवाब दिया। क्यों? दोबारा सवाल हुआ। पैसे मांगता है, कहते बाप से लेके आओ। अब भी जज्बात से आरी लहजे में वो बोली, तो तुम क्यों नहीं आई मेरे पास? मैं नगीन सुल्तान हूँ बाबा, मेरी अना इतनी ऊंची ज़रूर है कि मैं भूखी मरना पसंद करूँगी, मैं दिन रात की मार बर्दाश्त कर लूँगी, लेकिन मांग के नहीं खाऊंगी। मुझसे बात कर लेती, मुझे बता देती, क्या मुझ पे भरोसा नहीं था? बाबा आप जानते मैं अपनी गलती मान लेती हूँ बचपन से और ख़ुद को उसकी सज़ा भी खुद ही देती हूँ। अभी मेरी सज़ा का वक्त है, जब ये सज़ा ख़त्म होगी तब पूरी दुनिया देखेगी। मैं उंगली से अपने सीने पे दस्तक दी। नगीन सुल्तान, उसका करती क्या हूँ? फ़िलहाल मुझे सज़ा काटने दे बाबा। और उस मासूम वजूद का क्या कसूर है? इसके लिए कौन सी सज़ा मुंतखब की है तुमने? उसी वक्त हसीना अस्पताल के रूम में दाखिल हुई थी। नगीन ने नासमझी से बाप को देखा और यूसुफ सुल्तान के सब्र की हद ख़त्म हो चुकी थी। वो लंबे लंबे ढक भरते वहाँ से निकल गए। भाभी, ये बाबा क्या कह रहे थे? हसीना बेगम ने अफसोस से अपनी नंद की यह हालत देखी थी। क्या थी वो और क्या हो गई थी? तुम माँ बनने वाली हो, हसीना ने उनके सर पे बम फोड़ा। वो हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात से अपनी भाभी को देखने लगी थी। भाभी, ये क्या, ये सच है जो आपने अभी कहा? क्या ये, या अल्लाह मैं कैसे बेखबरी। भाभी मेरा बच्चा ठीक तो है ना? मतलब आज जो कुछ हुआ उसके बाद वो ख़ुद को पड़ने वाली मार को जो कुछ का नाम दे रही थी। भाभी कुछ बोले ना, वो उनके मुंह से कुछ सुनने को बेताब थी। हाँ ये सच है, लेकिन तुम इतनी खुश क्यों हो रही हो? उसने जो कुछ तुम्हारे साथ किया उसके बावजूद तुम उसका बच्चा पैदा करोगी? आज अगर बाबा तुम्हें यहाँ ना लेकर आते तो ये बच्चा होता ही नहीं और तुमने। भाभी बस चुप हो जाए, बहुत सुन लिया मैंने। वो बोली नहीं थी, गर्राई थी। आपकी हिम्मत कैसे हुई ये सब कहने की? आप मेरे बच्चे को मारना चाहती हैं, आप ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं? ये खून है मेरा और अगर किसी ने भी इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी की तो मैं भूल जाऊंगी मेरा इससे उससे क्या रिश्ता है। और यहाँ उनकी आवाज़ कांपी थी गुस्से से, बेबसी से। हसीना बेगम को ख़ुद भी एहसास हो गया था कि वो क्या क्या बैठी हैं। I am sorry, मुझे ये नहीं कहना चाहिए था, हसीना बेगम ने शर्मिंदगी से कहा और कमरे से बाहर चली गई। उसके बाद बाबा की लाख मना करने, भाइयों के लाख दिलासों के बावजूद वो एक पल को वहाँ नहीं रुकी थी। घर आके उन्होंने वहाज को सब बता दिया। वो बहुत खुश हो गए थे। उन्होंने नगीन को मारना छोड़ दिया था, उसका ख्याल रखने लगे थे। वो उनसे इतनी मोहब्बत करते कि वो खुद हैरान थी। क्या ये चंद माह पहले वाला वहाज है? दिन सुकून से गुजर रहे थे। वहाज ने उनसे लड़ना तक छोड़ दिया था। वो बस इस दुनिया में नए आने वाले वजूद के लिए दीवाने हो जा रहे थे। ज़िंदगी एकदम पुरसकून हो गई थी।
यूसुफ सुल्तान उस दिन अपने दोनों बेटों और दामाद के साथ शहर से बाहर किसी मजहबी इज्तिमा में शिरकत करने गए थे, जब नगीन के यहाँ बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब आ गया। हालांकि अभी कुछ दिन बाकी थे। हसीना ने वहाज को कॉल करके सब बता दिया। उनके हाथ पैर फूलने लगे। वो जल्द अज जल्द अपनी बीवी के पास इस मुश्किल वक्त में पहुंचना चाहते थे, लेकिन उस वक्त नगीन को अस्पताल ले जाना ज़्यादा ज़रूरी था। उन्होंने हसीना बेगम से कह दिया कि वो नगीन को अस्पताल ले जाए, वो जल्दी पहुंच जाएंगे। यूसुफ सुल्तान और उनके दोनों बेटे भी अज़हद परेशान हो चुके थे, क्योंकि उस घर में सिर्फ नगीन और हसीना थी। वो सब उसी वक्त घर के लिए रवाना हो चुके। हसीना बेगम ने बहुत मुश्किल से नगीन को संभाला था। फरवा भी घर पे नहीं थी। उनके भाई की बीवी का एक्सीडेंट हो गया था, वो भी अस्पताल में थी। उन्होंने अपनी भाभी को भी इसी अस्पताल आने का कहा। हसीना को भी ये मशवरा दुरुस्त लगा था। उन्होंने फौरी तौर पे एम्बुलेंस को कॉल की और उनको लेके अस्पताल आ गई। आधे घंटे बाद ही यूसुफ सुल्तान को दो खबरें मिली थीं। नगीन के यहाँ बेटी हुई थी और फरवा की भाभी इस दुनिया से जा चुकी थी। फरवा पे तो गोया आसमान टूट पड़ा था। दो माह पहले उनके भाई एक धमाके में शहीद हो चुके थे और अब भाभी माँ बाप तो उनकी शादी के कुछ ही अरसे बाद वफात पा गए थे। भाई दो माह कबल जिगर के आरसे की वजह से फौत हो गए थे। उनके भाई अपनी बहन पे जान देते थे। उनकी भाभी भी बहुत अच्छी साबित हुई थी। फरवा का गम बहुत बड़ा था। सुल्तान मंजिल के सब मकीनों ने फरवा की हर तरह से दिलजोई की। वक्त पर लगा के उड़ा था। वहाज और नगीन को तो महरमा की सूरत में एक नई ज़िंदगी मिल गई थी। यूसुफ सुल्तान के अंदेशे भी कम हो गए। नगीन को खुश देख के वो भी खुश हो गए थे। गो के उन्होंने वहाज को माफ़ नहीं किया था, लेकिन अपनी बेटी की खुशी में खुश थे। और फिर चार माह बाद न जाने ऐसा क्या हुआ था कि नगीन तलाक का दाग सर पे सजा के अपना सब कुछ लुटा के बाप के दर पे आन पड़ी। यूसुफ सुल्तान ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके। उनको हार्ट अटैक हुआ, लेकिन वो बच गए। नगीन को इस हादसे के बाद चुप सी लग गई। ना हंसती ना बोलती, कई कई घंटे चुपचाप पड़ी रहती। कोई एक हज़ार दफ़ा भाई और भाभियों ने तलाक की वजह पूछी, लेकिन उनकी चुप नहीं टूटी थी। मोहरमा को हसीना बेगम ने अपनी आगोश में ले लिया था। वो उनको मामा कहती थी। उसी तरह आठ साल गुजर गए। उसी वक्त में अल्लाह ने हसीना बेगम को हाले सुल्तान से नवाजा, लेकिन उनकी मोहब्बत मोहरमा से कम होने के बजाय और बढ़ गई थी। यही हाल फरवा का भी था। उन्होंने भी मोहरमा को बिल्कुल सफ़ेद जैसा प्यार किया। उनको जितनी नफ़रत नगीन से थी, उससे कई ज़्यादा मोहब्बत महर से थी। इन आठ सालों में नगीन की चुप का रोज़ा नहीं टूटा था। अलबत्ता वो हाले को अपनी गोद में लेके घंटों उससे बातें करती थी। इसी तरह एक दिन हाले को सख्त बुखार हो गया तो हसीना बेगम के हाथ पैर फूलने लगे, क्योंकि मेराज घर पर नहीं थे और शम्स और यूसुफ साहब हज पे गए हुए थे। भाभी की हालत देखते हुए नगीन ने हाले को उठाया और ड्राइवर को गाड़ी निकालने का कहा।
हसीना हैरत से उनकी कार्रवाई देख रही थी। इन आठ सालों में नगीन एक बार भी घर से बाहर नहीं निकली थी। खैर, अपनी हैरत को झटकती वो भी उनके साथ अस्पताल की जानिब चल दी। हाले का चेकअप हो गया था और अब दो साल हाले फुप्पो की गोद में गाड़ी थोड़ी ही दूर गई थी कि बुरी तरह ट्रैफिक में फंस चुकी। करीब आधे घंटे वहां फंसे रहने के बाद कि अचानक हाले की नज़र सड़क के पार बिल्ली के बच्चों पे पड़ी थी। सफ़ेद और भूरे प्यारे से बिल्ली के बच्चे और अब उसने उस तरफ इशारा करके रोना शुरू कर दिया। हाले बहुत ज़िद्दी थी, वो कभी भी इस तरह चुप ना होती। ट्रैफिक जाम था, इसलिए हसीना बेगम ने ड्राइवर से एक बिल्ली का बच्चा उठा के लाने को कहा, लेकिन नगीन ने अचानक से कह दिया कि वो खुद जाके ले आएंगी अपनी हाले के लिए। पहले तो हसीना बेगम ने रोकना चाहा, लेकिन फिर कुछ सोचते हुए चुपचाप उन्हें जाने दिया। या शायद उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। नगीन ने हाले को हसीना बेगम को थमाया और सड़क के उस तरफ चल गई। एक प्यारे और सबसे छोटे बच्चे को लेके वो जूं ही मुड़ी थी, उसी वक्त ट्रैफिक चल पड़ी। वो गाड़ी की खिड़की से झांकती मुस्कुराती हुई हाले को देख के खुद भी मुस्कुराई। गाड़ी की जानिब आ रही थी कि अचानक एक तेज़ रफ्तार ट्रक आया और उनको कुचलता हुआ चला गया। हसीना बेगम चंद लम्हे फटी फटी आंखों से ये मंजर देखती रही। ड्राइवर तब तक नीचे उतर के भागते हुए हादसे की जगह पे पहुंच चुका था। अब वो शायद एम्बुलेंस को कॉल कर रहा था। उन्होंने वहां से उठने की कोशिश की, लेकिन उनका जिस्म हिलने से इनकारी था और फिर कांपते हाथों से उन्होंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और अंधाधुंध भागते हुए नगीन तक पहुंची थी। लोगों के रश को चीरते हुए वो अब उनके पास पहुंच चुकी थी। घुटनों के बल उनके करीब बैठ के वो अब नगीन से कुछ कह रही थी। अब वो उनका चेहरा अपने घुटने पे रख के उनको उठाने की कोशिश कर रही थी। उनकी आंखों से आंसू गिरे थे। वो रो रही थी, बेतहाशा रो रही थी। भाभी, नगीन सुल्तान की टूटी फूटी आवाज़ सुनाई दी थी। जी भाभी की जान, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, तुम उठो, हिम्मत करो। इतने में एम्बुलेंस की आवाज़ भी करीब आने लगी। एम्बुलेंस कब आई, नगीन को कब उसमें डाला गया, हाले कहाँ थी, ड्राइवर उनसे क्या कह रहा था, उनको कुछ पता नहीं था, उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो रो रही थी, वो बस रो रही थी। अब आप सब पूछते थे ना कि उसने मुझे तलाक क्यों दी? वो बहुत तकलीफ़ से बोल पा रही थी। जैसे वो एम्बुलेंस में आके बैठी थी, उनको नगीन सुल्तान की टूटी फूटी आवाज़ हवासों में लाई। नगीन मेरा बच्चा, तुम चुप रहो, बस मुझे कुछ नहीं सुनना, तुम ठीक हो जाओगी। भाभी, उसने कहा कि वो तोड़ तोड़ के लफ्ज़ अदा कर रही थी। अब वो बिला इरादा अपना चेहरा नगीन के पास ले आई। भाभी, आज प्लीज़ मुझे बोलने दें। वो तकलीफ़ और बेबसी से लफ्ज़ों को तोड़ तोड़ के अदा कर रही थी। अच्छा मैं सुन रही हूँ मेरा बच्चा, मैं सब सुनूंगी। उसने कहा कि वो अगले दो मिनट नगीन सुल्तान की मुसलसल बोली थी और हसीना को अपने चंद लम्हे कबल बोले गए अल्फाज पे जी भर के पछतावा हुआ।
मैं तुम्हें सुनूंगी। नगीन सांस लेने को रुकी थी। नगीन सुल्तान ने गोया हसीना की रूह निकाल दी थी। वो अल्फाज अल्फाज नहीं थे, कोड़े थे जो हसीना बेगम को लगे थे। नगीन चुप हो जाओ खुदा के लिए, हसीना बदवक्त बोल पाई, लेकिन नगीन नहीं सुन रही थी, वो बस बोल रही थी। इतने में वो अस्पताल पहुंच चुके थे। हसीना का दिल चाहा कि वो नगीन के मुंह पे हाथ रख के उसको चुप करवा दे, लेकिन उन्हें अपने हाथ बेजान महसूस हुए। मैं क्या बताती भाभी, नगीन अब भी बोल रही थी, बल्कि वो बोल नहीं रही थी, एक पिघला हुआ सीसा था जो वो आज अपनी भाभी के कानों में उंडेल रही थी। और फिर वो चुप हो गई थी। नगीन सुल्तान चुप हो गई थी, शायद हमेशा के लिए। छः साल उन्होंने इस पल का इंतज़ार किया था कि नगीन उनको कुछ बता दे, लेकिन बेसूद। आज उनकी ख्वाहिश पूरी हुई थी, लेकिन क्या उन्होंने ये चाहा था कि उन्हें ये सब इस तरह पता चले? नगीन सुल्तान की आंखें बंद हो चुकी थी। आखिरी लफ्ज़ जो उन्होंने कहा था वो था, मेरी बेटी। कोई अब नगीन को स्ट्रेचर पे लिटा रहा था, कोई उनको दिलासा दे रहा था, कोई उनसे उनके घर के किसी मर्द का नंबर पूछ रहा था, लेकिन उनको कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। उनको उन लोगों के बस होंठ हिलते मालूम हो रहे थे। एक आवाज़ थी जो अब भी कानों में गूंज रही थी। हादसे की जगह से कुछ मर्द और औरतें उनके साथ अस्पताल तक आए थे, अकेली औरतें समझकर। भाभी, उसने कहा कि और बस। इस आवाज़ के बाद कोई आवाज़ नहीं आती थी। नगीन के सिवा और कुछ सुनाई नहीं देता था। लोग उनको तसल्ली दे रहे थे कि उनकी अजीज़ नन ठीक हो जाएंगी, लेकिन हसीना को न जाने क्यों लगा था कि आज के बाद वो नगीन की आवाज़ नहीं सुन पाएंगी। जाते जाते तो मुझे ये किस राज से आश्कार कर गई हो, उन्होंने खुद को कहते सुना। हसीना वजदान नहीं जानती थी कि ये राज नहीं चाबक है और अगले कई साल उनको ये चाबक खाना होगा चुपचाप।